हाय फ्रेंड्स, अगर आप अपने बच्चे के पतलेपन, दुबलेपन, कमजोरी से परेशान हैं, आपका बच्चा है वो बहुत ज़्यादा दुबला है, आपको लगता है कि एक उम्र के हिसाब से, एक एज के हिसाब से आपके बच्चे का जो ग्रोथ है या फिर जो हड्डियाँ मजबूत है या फिर उसका मोटापा वो नहीं हो पा रहा है, मोटापे का मतलब है कि स्वस्थ, हाँ, नहीं हो पा रहा है, तो फ्रेंड्स आप इससे परेशान ना हो, ये बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, बशर्ते आपको कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। अगर आप कुछ चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो आपके बच्चे का जो हेल्थ है वो सही हो जाएगा और आपका बच्चा स्वस्थ और आम बच्चों की तरह हो जाएगा, वो कमज़ोर और दुबला नहीं रहेगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ध्यान देने वाली बात है कि अगर आपका बच्चा है ना, आपका बच्चा आप उसकी मालिश कर रहे हैं तो सूर्य की रोशनी में मालिश करें। सूर्य की रोशनी का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि आप दोपहर में बैठ गए तो भी सूर्य की रोशनी अच्छी लग रही, विटामिन डी मिल रहा है, बिल्कुल नहीं। आप सुबह सुबह जो सूर्य निकलता है, सुबह सुबह वाले धूप में आप अपने बच्चे की मालिश करें, खूब बाकायदे तेल ले करके उसका एकदम पैर वैर खूब हड्डियों को रगड़ रगड़ के अच्छे से मालिश करें। अब मालिश करने के बाद थोड़ी देर आप बच्चे को वैसे ही छोड़ दें ताकि सूर्य की रोशनी लगे, मतलब विटामिन डी उसको मिले और बच्चे की जो हड्डियां हैं वो मजबूत हो। जब हड्डी मजबूत हुई तब भी मांस चढ़ी, हाँ, तो इसीलिए उसकी हड्डी जो है उसको मजबूत करना बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है। फ्रेंड्स, आप ये ध्यान दें, जब भी आप बच्चे की मालिश करें सुबह के धूप में करें, बाकी टाइम अगर धूप है तब भी आप धूप में ही करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्या है, अगर आप धूप में मालिश करें, विटामिन डी उसको मिल रहा है, उसकी हड्डियां मजबूत हो रही हैं, तो अब मांस चढ़ाने की बारी आ गई। तो मांस चढ़ाने के लिए क्या करना है, अपने बच्चे को कार्बोहाइड्रेट्स देना है ना। कार्बोहाइड्रेट्स क्या करता है कि बच्चे का जो है वो शरीर भरता है और ऊर्जा प्रदान करता है। तो वो कैसे मिलेगा, वो बच्चे को जैसे कि आप भर पेट, भर पेट जैसे कि आप अनाज खिलाइए, चावल खिलाइए, आप आलू खिलाइए, उबला हुआ आलू मिक्स करके बढ़िया से उसको खिलाइए। अगर आपके घर गंजी हो रहा है, मतलब स्वीट पोटैटो, किसी किसी के यहाँ कन्ना बोला जाता है, अगर हो रहा है तो आप उसको खिलाएं। मतलब ऐसी चीज़ें दें जो बच्चे को क्या करे, बिल्कुल मजबूत बनाए, ऊर्जा दे। फ्रेंड्स, अच्छा इसके साथ आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को केला दे सकते हैं, हैं दूध दे सकते हैं, ये सारी चीज़ें बच्चे को आपको देनी है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि ऐसा नहीं कि आपने कह दिया कि देना है तो आप एक कटोरा भर के ला के बच्चे के सामने रख दिए, बिल्कुल नहीं। आपको क्या करना है कि थोड़ी थोड़ी देर पे बच्चे को देते रहना। बच्चा जिद करेगा, नहीं खाएगा, हाँ बच्चे हैं जिद करते हैं नहीं खाते हैं, तो आपको पीछे पीछे थोड़ी थोड़ी देर पे एक एक घंटे पे लेके कुछ थोड़ा थोड़ा सा कि बाबू खा लो, बाबू खा लो। और ये नहीं कि हमने कह दिया भरपेट खाना देना तो आप दाल चावल सब्जी निकाल के रखते हैं। थोड़ी थोड़ी देर पे, जैसे कभी आप आलू दे दीजिए उबला हुआ, कभी आप गंजी दे दीजिए, कभी आप दाल चावल दे दीजिए, मतलब ऐसे थोड़ा थोड़ा करके देना है। प्लस इसके साथ आपको क्या करना है, अपने बच्चे को अगर आपके यहाँ दूध है तो आप पनीर दे सकते हैं। हाँ, अंडा, अगर आप नॉनवेज खाने वाले हैं तो आप अंडा दीजिए। अंडे का पीला वाला पार्ट दीजिए, क्योंकि पीला वाला जो पार्ट है वो बच्चे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद करेगा और आपके बच्चे को ऊर्जा मिलेगी, आपका बच्चा जो है वो मोटा होगा, स्वस्थ होगा। फ्रेंड्स, अगर आप मीट खाते हैं तो आप बच्चे को मीट भी दे सकते हैं। हाँ, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। प्लस आप ये सब दे रहे हैं तो बच्चे को भाई पचना भी तो चाहिए, नहीं पचेगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। इसके साथ थोड़ा सा बहुत हल्की मात्रा में आपको विटामिन सी भी देनी है ना। अब विटामिन सी आपको कहाँ से मिलेगा? जैसे कि आप बच्चे को दाल चावल दे रहे हैं तो थोड़ा सा उसमें नींबू डाल दीजिए, एक मतलब एक बूंद रस, या फिर बच्चे को थोड़ा सा संतरा आप दे सकते हैं। मतलब ऐसी चीज़ें थोड़ा सा बच्चे को दे दे खट्टे तौर पे, ताकि बच्चा उसको आराम से पचा सके जो वो खाया है। अगर आप ऐसा कर रहे हैं ना, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो बच्चे को बहुत ज़्यादा, मतलब कि बहुत ज़्यादा आपका बच्चा स्वस्थ होगा, उसका जो हेल्थ है ना, उसका हेल्थ जो है, उसका जो बॉडी है वो गेन करेगा, वो आपका बच्चा जो है मतलब कि तंदुरुस्त हो जाएगा, स्वस्थ हो जाएगा। आपको जो दुबलेपन और ये सारी शिकायत है कमजोरी की, वो ज़्यादा से ज़्यादा आप एक महीने लगातार रेगुलर आप एक महीने करके देख लीजिए, ये दूर हो जाएगा। फिर से मैं एक बार रिपीट कर रही हूँ कि आपको क्या क्या करना है। आपको अपने बच्चे की सूर्य की रोशनी में मालिश करनी है, सुबह की सुबह की रोशनी हो वो ज़्यादा बेहतर होगा, और मालिश बहुत अच्छे से करना है। फिर थोड़ी देर आपको धूप दिखाना है। सेकेंडरी आपको कार्बोहाइड्रेट्स देना है, जैसे कि आप उसमें चावल दे सकते हैं, गंजी दे सकते हैं, आलू दे सकते हैं, केला दे सकते हैं, मतलब ऐसी चीज़ें जो ऊर्जा प्रदान करें। आप बच्चे को दीजिए, थोड़ा सा विटामिन सी दीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका बच्चा जो है बहुत स्वस्थ होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.